हेलो दोस्तो यह है थिरी फिस कनेकशन और यह है थिरी फिस का इसलेटर एपॉइंट एम सी भी हर बोड की और आज हम उप्याश कनेकशन करेंगे सारी बैटरीयां है इसको सारी को एक सीरिस में जोड कर यूपी एस कनेक्शन करके आपको दिखाएंगे यह चार दुनिया चार्टिया चार्ट सूला बैटरी है इसका कनेक्शन होगा सीरिज में और हम आपको कनेक्शन करके दिखाएंगे यह 12 बूल्ट 65 एमपियर की एक बैटरी और यह बिल्लिंग है इसका इलेक्ट्रिक फिटिंग का काम हुआ है यह पॉइंट है बोड है शेलिंग की पॉइंट एक आफिस है उसका कनेक्शन होगा है और हम इसका पूरा आपको वीडियो दिखाएंगे यह इसकी हम कनेक्शन करते हैं सीरिज में आप देखिए पूरा कनेक्शन देखिए लास्ट तक वीडियो में बने रहें क्यों साम कुंसे पॉ polsk being unav conventionally और है ऑग माँ बने ड्मार करत।व पॉरा चजों समयात्ज कैनक्शन हुआ geचिए भ Minnesota अनु खवचिंग में आपको 10 हो जदे हुआ हो ओक्रवम में पहालाрист है झाल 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 इन सारी बैटरीयों का सीरिज में कनेक्शन हो गया है अभी आप देखेंगे हम पूरी बैटरी आपको चेक करके दिखाएंगे प्लस माइनस प्लस माइनस ये कनेक्शन सारे हो गये हैं इन्जॉय फॉर वीडियो झाल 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 प्लस माइनस प्लस माइनस ये उपर काउस के लिए छूड़ा है यूपियस के लिए नीचे प्लस है उपर माइनस प्लस माइनस ये सारी मेंटरियों में एक ही करल का वायर है और प्लस माइनस ये सीरीज में सारी जुड़ गई हैं और आगे आप देखिए इसका हम कनेक्शन करके आपको दिखाते यूपियस में कैसे होता है ये यूपियस कोल रहे हैं दूसरी जहां सब्ट किया है ये पराना ही पूरा सिस्टम है इसका हम कनेक्शन दिखा रहा है आपको करके ये ये वाला है आउटपुट वाला ग्रीन और ब्लैक वायर है इसमें आउटपुट होता है दो नीचे है ये बैंटरी का सॉकेट है ये आउटपुट है ये इनपुट है यहां से जाएगा करेंट और ये चार्ज डिस्चार्ज होगा इसका हम कनेक्शन करके दिखा रहे है ये यूपीएस का सॉकेट है अब हाया इसमें पन्ने पीछे और इसको चीर इसे बल्ब से लगाते ताकि एक सोट जो आता है एक मेंटर में आवाज वो ना हो बल्ब से ब्ल्ब इसमें आती इसमें नहीं आई यह वाजिए को यह हमने डारेक्ट लगाया बल्ब नहीं जला इसमें कोई परिशान नहीं क्या है इतनी सारी मेंटरी में बिलास्ट होता है तिसली बल्ब से चेक करके ही लगाना पड़ता है जिसमें जितना बूल्ट जाएगा यह बल्ब कितिरी कम होता जाता है एक अनेक्शन कंप्लीट हो गया है आप को अनप करके देखाईए और सारी कनेक्शन एकदम टाइट रहने चाहिए क्योंकि बाद में यह का दिलूज रह जाए तो यह टर्मिनल उड़ा देता है गल गल के दीरे दीरे होके यह टर्मिनल उड़ जाता है तो यह टाइट रखना बाता है अब यूपीएस चालू करके देखाते हैं कि यूपीएस कौन हो गया है और हम आपको बलब चालू करके चेक करके दिखाते हैं कि यह मैंटरी दिखा रहा है पूरी है एक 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 प्रेंड लिखाओं कि हमें इसके ताल लगा दिए है और इसको ओन कराएं दबाके थोड़ी दिख तो दबाना की रखना परता है तब यह यह लाइंट आन हो गया इसको दबाय रखना है यह बंद हो जाएग तो और इसमें एकदम करेंट चला जाता है और दीर दीर आता है वीडियो अच्छी लेगत लाइक करें चैनल सस्काइब करें धन्यवाद